Welcome back to my channel. तो हाजिर है फिर से आपके लिए एक नया यूज़फुल और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। तो बहुत ही छोटी छोटी सी tips हैं जो आपके बेहद काम आने वाली हैं और ये ऐसी tips हैं जो हंड्रेड परसेंट वर्क करती हैं। ऐसा नहीं है कि कुछ भी हम tips लेके आ गए और आपको बताने लग गए, ऐसा कुछ नहीं है। मैं वही आपके लिए tips लेके आती हूँ जो सच में आपके काम आएंगी और वर्क भी करती हैं। तो अगर आपको हमारे ये छोटी छोटी tips और tricks के वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही साथ अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आइए अब ज़्यादा बातें ना करते हुए आज का ये यूज़फुल वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी tips है वो है इस तरह की पॉलीथिन को लेके। आपने देखा हो कि कई बार इस तरह के कपड़े की पॉलीथिन में कपड़े वगैरह या सब्ज़ी वगैरह आ जाती है या कोई भी सामान ग्रॉसरी का आता है तो इस तरह के थैले में आता है। तो ये जो थैले होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा हमारे काम आते हैं। तो आज का ये जो पहली tips है वो इसी को लेके है। और यहाँ पे मेरे पास एक बड़ी सी इस तरह की एक थैला था, इसमें ग्रॉसरी का सामान आया था, तो ये मैंने संभाल के रख लिया था क्योंकि कोई भी चीज़ हम फेंक नहीं सकते हैं, कौन सी चीज़ कब हमारे कहाँ काम आ जाए हम कह नहीं सकते हैं। तो इस तरह के अगर आपके पास थैले पड़े हों तो आप उनको फेंकिए नहीं और उनका एक बहुत ही अच्छा यूज़ मैं आपको यहाँ पे एक बता रही हूँ। तो यहाँ पे ये थैला बड़ा था तो इसकी जो इसको मैंने काट लिया है। इसके दो यूज़ मैं आपको बताऊँगी और दोनों ही बेहद काम आने वाले हैं। तो अगर आपके पास छोटी है तो आप छोटी ले लें और बड़ी है तो बड़ी आप ले लें। तो यहाँ पे हमने इसको अच्छे से काट लिया है और एक छोटा सा पीस मैंने अलग लिया है क्योंकि इसका जो मैंने बनाया था वो मैंने पहले भी बना के रखा है और ये मैं आपको बता रही हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ थोड़ा सा एक पीस ले लिया है और अब हमें लेना है कोई भी नहाने वाला साबुन का एक छोटा सा टुकड़ा और इसको हमें कर लेना है गीला। और वो टुकड़ा लेके कोई खुशबूदार साबुन है, कोई अच्छा वाला है, जैसे लक्स है, लाइफ बॉय है, कपड़े वाला आपको नहीं लेना है, आपको नहाने वाला लेना है और इसको इसमें अच्छी तरीके से हमें खूब सारा लगा देना है। तो आपको अभी शायद समझ में नहीं आ रहा होगा कि मैं इसका अभी क्या बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं पेपर सोप। जी हाँ, इस जो ये पॉलीथीन है इससे हम पेपर सोप बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारा इसमें साबुन लगा दिया है और इसको हम अब हवा में टांग देंगे। आप चाहें तो धूप में भी सुखा सकती हैं, लेकिन अभी गर्मी इतनी ज़्यादा है कि ये हवा से ही सूख जाएगा।
तो इसको इसको हम अब धूप में सूखने के लिए डाल देंगे। तो जब ये सूख जाएगा उसके बाद इसका क्या करना है हम आपको बता रहे हैं। और आप देख सकते हैं ये हमारा अच्छे से सूख गया है, बहुत जल्दी सूख जाता है। अब इसके हम छोटे-छोटे पीस काट लेंगे। और ये जो पेपर सोप है ये आप बना के रख सकती हैं एक डिब्बे में कलेक्ट करके। इसको आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकती हैं, हस्बैंड के ऑफिस के लिए दे सकती हैं, क्योंकि वहाँ पे हम साबुन इतना बड़ा दे नहीं सकते हैं। तो इस तरह से आप छोटे-छोटे बना के रख लें और जब आप लंच बॉक्स दें तो साइड में उसको अलग से रख सकती हैं एक छोटे से किसी भी डिब्बे में करके, ताकि वो वहाँ पे यूज़ कर लें। बच्चों के लंच बॉक्स के साथ उनको बैग में दे सकती हैं ताकि बच्चे जब खाना खाएं स्कूल में तो इससे अच्छे से हाथ धो लें। तो मैं इसको आपको दिखाती हूँ कि ये कितने अच्छे से वर्क करता है। तो आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा पानी में लेके और मैंने इस तरह से रगड़ा है तो आप देख सकते हैं कितना इसमें झाग निकल रहा है और ये बहुत अच्छे से वर्क करता है। और आप देख सकते हैं कितना झाग हो गया है और बस इसको आप फेंक दें। तो ये बहुत ही अच्छी और यूज़फुल ट्रिक है, तो आप इसको ज़रूर आजमा के देखें तो आपको रियली बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। और इस तरह का ये थैला जो है वो उपयोग में भी आ जाएगा और आपका काम भी हो जाएगा। तो ये एक बहुत ही छोटी सी ट्रिक है, इसको आप बना के रख सकते हैं, ये ख़राब होने वाला तो है नहीं और आराम से इसको आप यूज़ कर सकती हैं। अब इसका दूसरा यूज़ क्या है वो हम आपको बताने वाले हैं। तो यहाँ पे आधा पार्ट जो है वो बचा रह गया था, तो इसके मैंने बड़े-बड़े टुकड़े काट लिए हैं। अब ये टुकड़ा क्या काम करेगा ये मैं आपको बताऊंगी। इस टुकड़े को आप यूज़ कर सकती हैं रोटी रखने के लिए। इसको आप धो भी सकती हैं, ये ख़राब नहीं होती है और अच्छे से ये चल जाती है। मैं इसका यही उपयोग, ऐसा भी उपयोग करती हूँ इसको, तो ये बहुत ज़्यादा हमारे काम आती है। और इसको एक बार आप यूज़ करके ऐसा नहीं कि ये फट जाएगी है, इसको आराम से आप धो के सुखा के रख सकती हैं। और इसमें जो रोटियां हैं वो बिल्कुल भी नहीं पसीजती हैं, क्योंकि ये पानी एब्जॉर्ब कर लेता है, तो बहुत अच्छी रहती है, रोटियां गर्म बनी रहती हैं। आपके पास अगर इस तरह से हो तो आप एक बार यूज़ करके ज़रूर देखना, आपको ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा काम की लगेगी और आप इसको हमेशा फॉलो भी करेंगी। तो यहाँ पे मैंने इसके बड़े-बड़े टुकड़े काट लिए हैं और इसको हम यूज़ करेंगे अब अपने कैसरोल में। तो आप देख सकती हैं इसको मैंने इस तरह से फोल्ड करके जितना बड़ा भी आपका कैसरोल है उसमें आप इस तरह से रख सकती हैं। रोटी, पराठे, पूड़ी वगैरह है, अगर ये चिकनी हो गई तो उसको आप फेंक भी सकती हैं, क्योंकि ये तो वैसे भी हम फेंक ही देते हैं। तो इस तरह से यूज़ करके आप जैसे रोटी पराठे वगैरह रख दिए, इसमें तेल चिकनाई लग गई है तो उसको आप फेंक दें। इसमें हमारा एक भी पैसा तो खर्च होने वाला नहीं है। तो I hope आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। बढ़ते हैं आगे। अगली जो ट्रिक है वो है सूजी को लेके। अब बरसात आ रही है, और बरसात में जो रवा है, सूजी है, इसमें कीड़े बहुत जल्दी लग जाते हैं। चाहे आप कितना भी करके रखें, ये भी मार्केट से लेके आएँ तो भी इसमें एक आध कीड़े हो गए हैं। तो बरसात आने से पहले मैं इसको अपना इसका जो कैसे स्टोर करना है वो करके रख रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे छन्नी ली है और उससे इसको हम बारीक वाली छन्नी से अच्छे से छान लेंगे। अगर बहुत ज़्यादा बारीक है आपकी छन्नी तो आप थोड़ी मोटी वाली भी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बड़ी छेद की नहीं लेनी है, क्योंकि उससे सारे जो आपके कीड़े हैं वो निकल जाएँगे। तो आप देख सकते हैं इसमें एक दो कीड़े हो गए हैं। तो इसको मैंने अच्छे से छान लिया है और छानने के बाद इसको हम कढ़ाई में धीमी आंच पे गरम करेंगे। ध्यान रहे आपको इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा इसको थोड़ा सा गरम करना है। दो तीन मिनट के लिए आप या चार पाँच मिनट के लिए भी कर सकती हैं, बस कलर चेंज नहीं होना चाहिए। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा एक चम्मच देसी घी डाल दें, इससे ये बहुत ही अच्छे से सिक जाएगी। और उसके बाद जब आप इसको ठंडा करने के बाद स्टोर करेंगे तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, चाहे आप इसको साल भर तक रखें तो भी आपकी जो सूजी है उसमें कीड़े नहीं पड़ेंगे। तो बारिश आने से पहले आप अपने सूजी को अच्छी तरह से गर्म कर लें, उसको स्टोर करें ताकि वो ख़राब ना हो, क्योंकि कोई भी चीज़ होती है बहुत ज़्यादा महँगी आती है और उसको हम इस तरह से फेंक नहीं सकते हैं। और फिर अगर कीड़े वगैरह हो जाते हैं तो फिर उसको हमें खाने का भी मन बिल्कुल नहीं करता है। तो ख़राब हो उसके पहले आपको ये काम ज़रूर कर लेना है। तो आशा है आपको ये छोटी सी ट्रिक हमारी ज़रूर पसंद आई होगी। अब हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। अगली जो ट्रिक है उसके लिए हमें एक ऐसा सॉल्यूशन बना रहे हैं जो आपके गंदे फ्लोर को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर लेगा। तो इसके लिए हमें लेना है नींबू का रस। आप जितना बनाना चाहें, जैसे कोई जगह ऐसी होती है ना कि तेल वगैरह के उसमें बहुत दाग लग जाते हैं, चिकट सी जाती है जो नॉर्मली साफ़ नहीं होती है, तो उसके, उसको साफ़ करने के लिए हमने ये सॉल्यूशन बनाया है। तो यहाँ पे हमने नींबू का रस लिया है और इसके जो बीज वगैरह है वो हमने निकाल दिए हैं। तो यहाँ से एक से डेढ़ चम्मच ये नींबू का रस है। अब दूसरी चीज़ जो इसमें हम डालेंगे वो है खाने वाला सोडा। हर घर में मिल जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा सस्ता आता है। ये जब मतलब इतना कोई कॉस्टली नहीं है कि इसको हमें लेने में कोई दिक्कत हो, तो यहाँ पे आप इसको आराम से इसमें एक चम्मच के लगभग डाल सकती हैं। तो जब नींबू का रस और ये सोडा जो मिक्स होता है तो आप देख सकते हैं इसमें रिएक्शन हो रहा है और ये झाग जैसा इसमें बन रहा है। अब तीसरी चीज़ जो इसमें हम डालेंगे वो है विनेगर। ये तीनों चीज़ें क्लीनिंग के लिए बहुत अच्छा काम करती हैं और फ्लोर क्लीनिंग के लिए ये बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन है। और चौथी चीज़ जो इसमें हम ऐड करेंगे वो है या तो आप डिटर्जेंट पाउडर यूज़ कर सकती हैं, नहीं तो डिश जेल आप इसमें यूज़ कर सकती हैं। दोनों ही चीज़ों में से जो भी आपके पास हो वो आप इसमें डाल सकती हैं। तो ये थोड़ा सा ही बनाया है, केवल आपको मैं दिखा रही हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ ऐसी कोई जगह है नहीं जो बहुत ज़्यादा गंदी है, थोड़ी बहुत ऐसी है इसको मैं साफ़ करती रहती हूँ। तो यहाँ किचन की थोड़ी सी जो मार्बल है वो गंदी हो गई थी, तो वहाँ पे मैं आपको उसको साफ़ करके बता रही हूँ। तो आप देख सकते हैं ये कितनी थोड़ी सी काली काली सी हो रही है। अब यहाँ पे जो लिक्विड हमने बनाया है वो इसमें हम डालेंगे और इसको जो स्क्रबर है, आप तो अगर ये मार्बल है तो आप तार वाला ले सकती हैं, नहीं तो कोई और ले सकती हैं। अगर आपकी टाइल्स वगैरह हैं तो उसके लिए आप कोई कम वैसा हार्ड वाला स्क्रबर ले सकती हैं। इसको थोड़ा सा हम रगड़ेंगे, आप देख सकते हैं इसका जो कालापन है वो छूटने लगा है और बहुत ही अच्छे से ये क्लीनिंग करता है और एकदम साफ़ हो जाता है। आप देख सकते हैं कितना इसमें से काला काला निकला है। अब इसको हम पोंछे से साफ़ करेंगे तो आप देखेंगे ये जगह हमारी साफ़ हो गई है। तो जहाँ पे भी आपका काला इस तरह से कालापन आ गया है फर्श पे, तो आप ये सॉल्यूशन बना के आराम से साफ़ कर सकते हैं। तो आशा है आपको ये हमारी जो tips है वो ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप आप देख सकते हैं इसको मैंने पोंछे से अब आपको पोंछ के दिखाऊंगी। तो आप देख सकते हैं इसका कालापन बिल्कुल भी निकल गया है। तो I hope आपको ये छोटी सी ट्रिक हमारी अच्छी लगी होगी। अब हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। अगली ट्रिक भी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो अगली ट्रिक आपने देखा होगा जो झाड़ू होती है, जब हम झाड़ इसको झाड़ू लगाते हैं तो इसमें बाल हैं और गंदगी वगैरह फंस जाती है और ज़्यादा गंदगी फंसने की वजह से ये जो झाड़ू है हमारी टूटने लगती है। तो क्यों आपने देखा होगा ये झाड़ू जो है वो बहुत ज़्यादा महंगी आती है, सौ से एक सौ बीस रुपये की आती है और ऐसे में ये जल्दी जल्दी टूट जाती है तो हमें फिर से ख़रीदना पड़ता है। तो इसको साफ़ करने के लिए आप ले सकते हैं फॉग। कोई वेस्ट हो जो आप जिसको आप यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि जो खाने वाली होती है वो चम्मच तो आप नहीं ले सकते हैं। तो इस तरह से कांटे वाली चम्मच हमने एक प्लास्टिक की डली थी जो ऑनलाइन खाना मंगाते हैं उसके साथ इस तरह से आती है। उससे आप इसको इस तरह से साफ़ करेंगे तो इसमें बाल वगैरह जो है वो सारे निकल जाएंगे, जो भी गंदगी है वो निकल जाएगी। तो आप देख सकते हैं मेरे झाड़ू में तो खैर नहीं है, लेकिन अगर आपके झाड़ू में इस तरह से कोई गंदगी चिपकी है, बाल वगैरह चिपके हैं, तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं और अपने झाड़ू को टिकाऊ बना सकते हैं। आपकी झाड़ू बिल्कुल भी टूटने वाली नहीं है। तो आशा है आपको ये ट्रिक जो है वो भी हमारी ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये एकदम फ्री है, आपका एक लाइक, आपका एक कमेंट हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती होता है। तो इस तरह से आप अच्छे अच्छे कमेंट करिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।